प्रेंट से पूछती है कि कहां गय थे, कहां से आ रहे हो या किसके साथ थी तो अधिकतर लड़के जुट बोलते हैं कुछ तो इस पर भरोसा भी कर लेती हैं और बाद में पता चलने पर बहुत दुखी होती हैं अब तो ऐसा अकसर पाये जाता है कि जुट बोलने की वजह से किसी के रिष्टे में दरार आ गई तो ख़बी कुछ और खबर सुनने को मिलती है यदि आप चाहती हैं कि जब कोई लड़का आप से कुछ कह रहा हो और आप पकड़ सकें कि वो जुट बोल रहा है या सच तो हम आपको कुछ ऐसी बाते बताते हैं जिससे आप तुरंट जुट पकड़ लेंगी और अपने रिष्टे को भी बचास पाएंगी अक्सर जो लड़के सिंगल होते हैं वो जूट बोलते हैं जिनके पास अधिक पैसा होता है वो भी जूट बोलते हैं साथ ही जो लोग कम पढ़ी लिखे होते हैं वो भी अपनी जूटी शान दिखाने के लिए जूट बोलते हैं पर ऐसा नहीं है कि केवल लड़के ही जुट बोलते हैं, लड़कियां भी जुट बोलने में काफी माहिर होती हैं, वो अपने आपको बढ़िया और सही सावित करने के लिए जुट बोलती हैं, कभी अपने माबाप से, तो कभी रिलेशन में होने पर, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जो कि सच्चा प्यार होने की वज़ह से, उनके जुट को भी माफ कर देते हैं, या नजर अंदाज कर देते हैं, बाकी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, टॉप न्यूज से प्रिया की रिपोर्ट